हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम चैप्टर फाइव प्रारंभिक आकारों को समझना प्रश्नावली पाँच पॉइंट चार से क्वेश्चन नंबर वन, टू और थ्री सोल्व करेंगे। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। अब क्वेश्चन नंबर वन देखिए, निम्न के क्या माप हैं। फर्स्ट पार्ट दिया गया है एक समकोण, तो हमें पूछा गया है कि एक समकोण का माप क्या है। माप मतलब एक समकोण जो है तीस डिग्री है, पचास डिग्री है या साठ डिग्री है, ये बताना है। तो हमें पता है कि एक समकोण किसके बराबर होता है, नब्बे डिग्री के बराबर। तो एक समकोण का माप क्या है, नब्बे डिग्री। तो एक समकोण बराबर है नब्बे डिग्री। सेकंड पार्ट देखिए, पूछा गया है अब एक ऋजु कोण। अब हमें एक ऋजु कोण का माप बताना है। तो एक ऋजु कोण किसके बराबर होता है, एक सौ अस्सी डिग्री के। तो एक ऋजु कोण का माप क्या है, एक सौ अस्सी डिग्री। तो एक ऋजु कोण बराबर है एक सौ अस्सी degree. Next question number two देखिए, बताइए सत्य या असत्य। अब इस क्वेश्चन में हमें कुछ कथन दिए गए, हमें बताना है कि वो सत्य है या असत्य। ए पार्ट देखिए, एक न्यून कोण का माप, इस ये किस चीज़ का साइन है, छोटे का। तो एक न्यून कोण का माप छोटा है नब्बे डिग्री से, कि एक न्यून कोण जो है नब्बे डिग्री से छोटा है। क्या ये कथन सत्य है या असत्य? तो ये कथन सत्य है। न्यून कोण क्या होते हैं, नब्बे डिग्री से छोटे होते हैं। तो ये कथन सत्य है। तो आंसर है सत्य। नेक्स्ट बी पार्ट देखिए, एक अधिक कोण का माप छोटा है नब्बे डिग्री से, कि एक अधिक कोण जो है नब्बे डिग्री से छोटा है। तो ये कथन सत्य नहीं है, असत्य है, क्योंकि अधिक कोण क्या होते हैं, जो नब्बे डिग्री से बड़े होते हैं। तो ये कथन क्या होगा, असत्य, क्योंकि इसमें कहा है कि अधिक कोण जो है नब्बे डिग्री से छोटा है। तो आंसर है असत्य, कि ये कथन सच नहीं है। नेक्स्ट सी पार्ट देखिए, एक प्रतिवर्ती कोण का माप छोटा है एक सौ अस्सी डिग्री से, कि जो एक प्रतिवर्ती कोण है वो एक सौ अस्सी डिग्री से छोटा होता है। तो ये कथन क्या है, असत्य है, क्योंकि जो प्रतिवर्ती कोण होते हैं वो क्या होते हैं, एक सौ अस्सी डिग्री से बड़े होते हैं, पर इसमें कहा गया है कि छोटा है प्रतिवर्ती कोण एक सौ अस्सी डिग्री से। तो ये कथन क्या है, असत्य। तुम्हारा आंसर होगा असत्य, कि ये कथन सही नहीं है। नेक्स्ट डी पार्ट देखिए, एक संपूर्ण घूर्णन का माप बराबर तीन सौ साठ डिग्री है। तो देखिए ये कथन सत्य है। एक संपूर्ण घूर्णन जो है किसके बराबर होता है, तीन सौ साठ डिग्री के बराबर होता है। तो आंसर है सत्य। नेक्स्ट ई पार्ट है, यदि ये जो एम है इसका मतलब होता है मेजरमेंट, मेजरमेंट मतलब माप। यदि मेजरमेंट ऑफ एंगल ए मतलब कोण ए का माप तिरपन डिग्री है और मेजरमेंट ऑफ एंगल बी बराबर पैंतीस डिग्री, कि कोण बी का माप पैंतीस डिग्री है, तो मेजरमेंट ऑफ एंगल ए मतलब कोण ए का माप बड़ा है, ये किसका निशान होता है, बड़े का, बड़ा है मेजरमेंट ऑफ कोण बी, कोण बी के माप से। तो हमें ये बताना है कि अगर कोण ए तिरपन डिग्री है और कोण बी पैंतीस डिग्री है तो कोण ए बड़ा है कोण बी से, ये कथन सत्य है या असत्य? तो ये कथन सत्य है। देखिए कोण ए तिरपन डिग्री है और कोण बी पैंतीस डिग्री है, तो दोनों में से बड़ा कौन सा है? तिरपन डिग्री, मतलब कोण ए बड़ा है। और कथन में भी यही कहा गया है कि कोण ए का माप जो है बड़ा है कोण बी के माप से, तो आंसर क्या है? सत्य। अब क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, निम्न के माप लिखिए। ए पार्ट दिया गया है कुछ न्यून कोण, बी पार्ट दिया गया है कुछ अधिक कोण। तो सबसे पहले ए पार्ट देखिए, कुछ न्यून कोण, तो हमें कुछ न्यून कोण लिखने हैं। अब न्यून कोण कौन से होते हैं? जो जीरो डिग्री से बड़े और नब्बे डिग्री से छोटे होते हैं, वो क्या होते हैं? न्यून कोण। तो मैंने यहाँ पर कुछ न्यून कोण लिख दिए हैं। कुछ न्यून कोण कौन से हैं? पैंतालीस डिग्री, पचपन डिग्री, पचासी डिग्री। आप कोई से भी लिख सकते हो, बस वो जो कोण है वो जीरो डिग्री से बड़ा और नब्बे डिग्री से छोटा होना चाहिए। चाहे तो आप चालीस डिग्री लिख लीजिए, चाहे तीस डिग्री लिख लीजिए, कुछ भी लिख लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट बी पार्ट देखिए, कुछ अधिक कोण। अब हमें कुछ अधिक कोण के माप लिखने हैं, कुछ अधिक कोण लिखने हैं। देखिए अधिक कोण कौन से होते हैं? जो नब्बे डिग्री से बड़े और एक सौ अस्सी डिग्री से छोटे हो, वो क्या होते हैं? अधिक कोण। तो देखिए मैंने यहाँ पर कुछ अधिक कोण लिख दिए हैं, पचानवे डिग्री, सौ डिग्री और एक सौ पैंतीस डिग्री। ये सब क्या है? अधिक कोण है, नब्बे डिग्री से बड़े हैं और एक सौ अस्सी डिग्री से छोटे हैं, ठीक है। तो ये था क्वेश्चन नंबर थ्री। आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर वन, टू और थ्री सोल्व करा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe. Thank you.